अपने जनपस से जूड़ी हर खबर को देखनी के लिए इंडिया लाइव नियूस को तुरंट सब्स्क्राइब कीजे और साथी बैल आइकन को भी दवाईए ठाना उत्तर क्षेत्र के अपर पुलिस अधीक्षक के आफिस के सामने महिलाओं ने लगाया जाम जाम का कारण रात को हुई हत्या है ये मामला थाना उत्तर के टापा खोड का है जिसमें एक 45 वर्ष व्यक्ति सुभाष चंद्र को पत्थर मार कर हत्या कर दी थी परिवार और महिलाओं का कहना है कि पुलिस कोई कारवाही नहीं कर रही है इसलिए मजबूरी में हमने जाम लगाया है जाम की सूचना पर सियो सिटी हरी मोहन और सिटी मजिस्ट्रेट गुलशन कुमार और कई थानों का फोस रहा मौजूद जाम ने एक गाड़ी के शीशे को भी तोड़ दिया था ये गाड़ी कानपूर से आ रही थी देखिए उत्तर प्रदेश फिरोजाबाद से जिला संबात दाता दीपक शर्मा की यह रिपोर्ट और दाशन की वेश्ट का जैसे ने का शर्मार अदूर करें कि अट नहीं थे हिस जो कर दो श्रहेंद जो तो आज आपने जाम क्यों लगाया बात क्या रही कारवाई नहीं हो रही है तो उसमें से किसी घिरबतारी नहीं हुई अभी ताइए तो यह सर अब पारलेल वाले गई हैं घर में से खाली करें के खाली कर दो सब भगें अच्छा ना करना है जै कैसे ठूटा है थी सापका वह गाड़ियां वड़ी थी वाज बड़े नहीं पाई उससे बिने डंडम आती है किसने कौन था महला है थी कौन था अच्छा कौन से ग प्रबसा है कि कौन से लड़। सहीत थी काहाँ नहीं प्रबसाल प्रियां था शना है